नमस्कार दोस्तों, हमारे चनल में आप सब का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम 7 जुलाई का करन फिर देखेंगे जो आपको रेलवे एक्जाम, बैंक एक्जाम, EPSC, स्टेट PCS और बाखी जितने भी कॉम्पिटेटी एक्जाम होते हैं उन सब में बहुत हेल्प करेगा तो दोस्तों बनी दिये हमारे साथ फूरा वीडियो जरूर देखें जिसे कोई भी जानकारी आप सबसे छुटे नहीं दोस्तों सबसे पहले हमने जो आप से कल सवाल किया था उसका आंसर देख लेते हैं तो कल का हमारा जो सवाल है पूराना नाम है वह मुहम्मद एंगलो औरियंटल कोलेज है और अभी के जो इसके वाइस चांसलर है वह तारिक मनसूर है अलिगर मुस्लिम इनवर्सिटी उत्रप्रदेश के अलिगर सहर में आया है उसके बाद आजका हमारा पहला सवाल है जापान के धार्मिक नेता का क्या नाम है जिसे हाल ही में 1995 की टोक्यो अंडरग्राउंड नरू गेस हमले मामले में मोत की सजा सुनाई गई है तो इसका आंसर यह सोको आ रहा है हम आपको जापान के बारे में बता देश दोस्तों तो यह कई सारे टॉप्वों पे बना देश है और इसकी राध्धनी टोक्यो है इसके जो प्राइम मिनिस्टर है वो सिंजो आबे है और इसके करीब जोजन सिंख्या है वो 12.67 करोर लोगों की है इसकी जीडिपी 5.6 ट्र और जीडिये जाने की गोश्णा की गई है जिसका अंसर सी 22,553 करोर रुपे बतोर टेक्स के रूप में दिया गया है उसके पाद हमारा त्रिसरा सवाल है राष्टिय डॉपिंग एजनसी जिसे हम नेशनल एंटी डॉपिंग एजनसी कहते हैं नाडा कि उसके अनुसासनात पैनल के सोटपूट एथलीट इंदरजित सिंग पर कितने सालों का ब्यान लगाया है तो इसका आंसर यह चार साल है हम आपको बताया दे दोस्तों नाडा के जो अभी CEO है वो नभी नगरवाल है उसके पास हमारा चोसर सवाल है और बैंकों को कितने चिंधित जिलों में प् किस देश ने दो प्रमानों उर्जाई कायों का निर्माण चीन में करेगा जिसके काम सुरू करने की उम्मीद क्रमों सब्सक्राइब कराने का आदेश दिया है तो इसका आंसर भी उत्राखन हाई कोट है उसके बाद साथवा सवाल देख ले तो किस देश में निजी तोर पर संचालित हिंदु धर्म के स्वामी नारायन स्कूलों को बंद करने से रोकने है तो शुरू किये गए एक हक्स्ताक्सर अभियान में करीब 35 अधिस लोगों ने हक्स्ताक्सर किये हैं जिसका आंसर ये ब प्रपिल की जा रही है उसके बाद आठवा सवाल है नीति आयोक द्वारा निन में से किस सहर में भारत का पहला वैस्विक गतिस सिलता सिकर्स मेलन आयोजित किया जाएगा तो इसका अंसर भी नहीं दिल्ली है उसके बाद नवा सवाल है यूके नेस्नल ओस्यानोग्राफि यह 14 ट्रिलियंड डॉलर है हम आपको बता दें दोस्तों कई के एसे देश हैं जिसके इतना उनका पूरा जीडिपी भी नहीं है इसके पहले हम आपको बताया कि जापन का जीडिपी विखाली 5.6 ट्रिलियन है और इंडिया का जीडिपी अभी 2018 में तीन ट्रिलियंड का एस कि इस रोग का यह स्पेस सेंटर है और इस रोग जिसे हम इंडियन स्पेस रिसर्च और्गुनाइजेशन केते हैं इसकी स्थापना 15 अगस्ट को उनिस सो उनहत्तर में की गई थी और इसके जो हेड़कॉटर है वह बैंगलोर में है और इसके जो अभी के चेर्मेन है वह डोक्टर के सिवान है उसके बाद हमारा ग्यारवा स्वाल है बैंक ओफचाइना से पहले चिन के कौनसे बैंक ओभारत में काम करने की अनुम्मत्य दी जा चुकी है तो इसका अंसर यह इंडिस्ट्रियाल ऐन कमर्शल बैंक ओफचाइना की इंडिया में इसका जो फर्स ब्रांच है वो 2011 में खोला गया हमारा जो आखरी सवाल याने की जो आप सब के लिए सवाल है एरुपीयन उणियम ने हाल में किस विबादित विद्य को इरुपीयन संसत में रद कर दिया है दोस्तो इसका ओPSन है यह एरुपीयन उणियन वर्सिस इंग्लेंन बिल्ड बी इरुपीयन उयन कोपिराइट कानूण C. European Union Child Protection Law D. European Union Education Bill दोस्तों ये चार उप्शन में से आपको हमें सही इसका आंसर देना है और आप अपना आंसर हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके दे सकते हैं और कल इस आंसर का आगले जो वीडियो हम अप्लोड करेंगे उसमा इसका हम आपको आंसर बताएंगे दोस्तों आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीस लाइक कर दे और साथ में सेर कर दे जिससे दूसरे लोगों का भी फाइदा हो सके ऐसे ही जोग डिलेटेड करन्ट अफियर और लेटेस जानकारी के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे जिससे आने वाले समय में जो भी हम वीडियो अप्लोड करें उन सबका नोटिफिकेशन हमारे चैनल में सामिल हो सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाई दोस्तों जहिंद मंदे मात्रव